Hello guys, welcome back on my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। सो गाइस, अभी मैं जा रही थी चाय बनाने के लिए, फिर मैंने देखा कि चाय पत्ती तो है नहीं इसमें, चाय पत्ती के डब्बे में, तो मैंने कहा कि चलो फटाफट से जो पहले चाय पत्ती है उसको डालते हैं। और आपको लोग को मैं बता दूं कि ये आज के vlog में ना दो दिन का vlog है, ठीक है, फ्राइडे का है और सैटरडे का है। तो मैं बता दूंगी आपको कहाँ से कहाँ तक का फ्राइडे का है। तो अभी जो आप देख रहे हो ये फ्राइडे की क्लिप है और शाम की क्लिप है, ठीक है। तो अभी मैं शाम की चाय बना रही थी, वहाँ आप देख रहे हो दूसरे वाले बर्नर में चाय चढ़ी हुई है, मैंने पैन पे चाय चढ़ाई है और अभी ये चाय पत्ती रख देते हैं। तो हमारी बन रही है चाय, क्योंकि आप लोग को पता ही है चाय के बगैर तो मेरा चलता ही नहीं है। चाय मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे बहुत अच्छी लगती है चाय। कितनी भी गर्मी हो मैं चाय ज़रूर पीऊँगी, ठीक है। जैसे सर्दियों में दो तीन कप हो जाती है ना, लेकिन गर्मी में दो ही कप, तो लेकिन पीऊँगी ज़रूर, तो मुझे पसंद है। तो बस यही है आज के vlog में, मैं आपके साथ बहुत अच्छी चीज़ें शेयर करूँगी। पूरा vlog देखना, ठीक है, बिल्कुल भी स्किप मत करना, पूरा का पूरा वॉच करना और I hope आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो अभी चलिए vlog स्टार्ट तो हमारा हमने पहले ही कर दिया है। तो यहाँ पे इसको मैं रख लेती हूँ और सामने आप देख रहे हो खरबूजे रखे हुए हैं, गर्मी के <laughs> फल रखे हुए हैं, ठीक है, सीज़न फ्रूट्स रखे हैं। तो ये सीज़र बिठा के रख देते हैं। और शाम से मैंने vlog स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे हमारी अभी काली चाय खौल रही है। जब पूरी चाय खौल जाती है काली वाली में तभी दूध डालती हूँ, ऐसे मैं पहले से कभी दूध नहीं डालती हूँ। और वो बात अलग है कभी इमरजेंसी में जल्दी जल्दी बनाना है तो बना लेती हूँ, लेकिन जब मेरे पास समय होता है तो मैं हमेशा चाय को थोड़ा सा काली चाय को खौलाने के बाद ही उसमें दूध डालती हूँ। इससे चाय अच्छी बनती है, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो अगर आप भी मेरी तरह चाय के शौकीन हो तो कभी ट्राई करके देखना, इस तरह से बहुत अच्छी लगेगी आपको चाय। So guys, okay guys, good morning आप सभी को एंड राधे राधे। तो अभी सुबह का टाइम है और मैं उठ चुकी थी। अच्छा, ये जो vlog आप देख रहे हो ये सैटरडे vlog है, ठीक है। तो अभी मैंने vlog स्टार्ट कर दिया है। अच्छा, कल शाम को क्या हुआ ना कि मैंने चाय बनाई, फिर मैंने चाय पी, पतिदेव जी के संग थोड़ी ज़्यादा बातें हो गई, तो फिर उसके बाद मैंने सोचा फटाफट से अब डिनर बनाते हैं, शूटिंग वूटिंग कुछ नहीं कर पाएंगे। तो बस फिर मैंने सोचा चलो जो कल से मेरा vlog चल रहा है एटलीस्ट मैं उसे तो पूरा करूं। तो अभी यहाँ पे सैटरडे है, ठीक है। अब जो आप पूरा vlog देखने वाले हो ये पूरा सैटरडे का vlog है, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं एग्जॉस्ट फ़ैन चालू कर रही थी और इसके बाद मैंने सब्ज़ी बनानी है। अच्छा जो मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, ये बच्चों के lunch box के लिए बना रही हूँ। बिल्कुल सिंपल बनाऊँगी, अगर आपने भी इस तरह से सब्ज़ी बनानी है तो ज़रूर देखना कि बच्चों के lunch box में मैं कैसे सब्ज़ी डालती हूँ। मैं आपके साथ सिर्फ ये शेयर कर रही हूँ। मैं आपको भिंडी की सब्ज़ी कैसे बनाते हैं ये शेयर नहीं कर रही हूँ। मैं सिर्फ ये शेयर कर रही हूँ कि मैं lunch box में कैसी सब्ज़ी बच्चों को बना के डालती हूँ, ठीक है। तो अगर आपको मेरा स्टाइल पसंद आए तो आप ज़रूर इसे इस तरह से बनाइएगा। अच्छा, बच्चों की lunch box में सब्ज़ी कभी भी आप डालो ना, तो अगर छोटे बच्चे हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, जैसे मेरे बच्चे छोटे हैं, तो मैं बिल्कुल भी मिर्ची नहीं डालूँगी, ना हरी मिर्च और ना लाल मिर्च। लाल मिर्च तो मैं वैसे भी नहीं डालती, अपने किसी खाने में लाल मिर्च नहीं डालती। बच्चे छोटे हैं तो उनके हिसाब से मुझे कुकिंग करनी होती है, ठीक है। और ये lunch box में जा रहा है तो फिर तो मुझे बिल्कुल बच्चों के हिसाब से ही बनाना है, क्योंकि वहाँ पे उनके पास स्कूल में कोई दूसरा ऑप्शंस नहीं है lunch box के सिवा। तो बस मैं सिंपल सब्ज़ी बनाती हूँ। अभी मैं बना रही हूँ भिंडी की सब्ज़ी। मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि आप लोगों ने तो देख ही लिया है मैं क्या ही बना रही हूँ, ठीक है। भिंडी की सब्ज़ी बना रही हूँ। भिंडी की सब्ज़ी में याद रखना हमेशा जो प्याज होते हैं ना, वो लंबी लंबी बारीक बारीक काटी जाती है, तो मैंने सेम वैसे ही काटा है और बिल्कुल सिंपल बनाऊँगी। अच्छा, एक चीज़ और है, जब आप भिंडी की सब्ज़ी ड्राई बनाओ ना तो दो बातों का बहुत ख्याल रखना। और यहाँ पे मेरी फेवरेट चाय चढ़ चुकी है, सुबह की पहली चाय है ये। मतलब अभी तो मैं उठी थी साढ़े पाँच बजे, ठीक है। उठते आते ही मैंने भिंडी कल रात को ही काट के रखी थी और रात में ही मैंने तैयारी कर ली थी सुबह बच्चों के lunch box के लिए। और क्योंकि भिंडी को क्या है ना, थोड़ा प्रोसीजर इसका ज़्यादा मतलब लंबा होता है, इसकी वजह से मुझे, क्योंकि जब भी आप भिंडी की सब्ज़ी बनाओ तो जैसे मैंने बोला दो बातों का ध्यान रखना, एक बात का और ध्यान रखना, तीन बात का, ठीक है। तो भिंडी को कभी भी जब आप धो लो, धो ना, ड्राई भिंडी बनाना है तो मैं उसकी बात कर रही हूँ, भिंडी को जब भी धो और उसको पूरी अच्छी तरह से सूखने दो, मतलब एक बूंद भी उस पर पानी ना हो, तो भिंडी आप बनाना ड्राई वाली, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि जब आप भिंडी बनाओ ना तो ये याद रखना कि अभी मैं, चलो मैं आपको अभी बताऊंगी थोड़ी देर से, ठीक है, क्योंकि जब मैं वो चीज़ करूँगी तब मैं आपको बताऊँगी, तब आपको याद रहेगी, है ना। तो बस यही है, अभी सुबह के lunch box की तैयारी कर रही हूँ मैं, बच्चों का लंच बना रही हूँ। साइड में मैंने चाय चढ़ा दी है जैसे आपने देख लिया है, और अभी तक दूध वाली आंटी नहीं आई है। हम लोग की जो दूध वाली आंटी है ना, वो सुबह आती हैं, सुबह सात बजे आती हैं, तो अभी दूध वाली आंटी नहीं आई है। दूध के मैंने मतलब जो पतीली है ना, डेगची बोलते हैं हम लोग, तो वो मैंने निकाल के रखी हुई है। आंटी आएंगी तो दूध ले लेंगे। अभी तो खैर।
छः ही बज रहे हैं, ठीक है। तो फटाफट से अच्छा जब भी भिंडी आप बनाओ ना तो मैंने क्या किया, जब ड्राई भिंडी बनानी होती है तो बिल्कुल मैं एक दिन पहले ही काट के रखती हूँ। क्यों? क्योंकि इसमें ज़रा सा भी पानी होता है ना तो भिंडी क्या लिस लिस सी हो जाती है। आप लोगों ने देखा होगा उसमें बहुत ज़्यादा चिकना चिकना हो जाता है। फिर वो चीज़ होती है ना तो भिंडी कभी भी ड्राई नहीं बन पाती। तो चलिए मैं बताती हूँ, अब आपको बताती हूँ जो दूसरी बात है उसका वो क्या है। वो ये है कि आप बाकी सारे मसाले डाल दो, सूखे जो भी मसाले हैं, हल्दी है, मिर्च है, जैसे मैंने यहाँ पे डाला है, हल्दी डाली है। और जो ये लाल वाली मिर्च आप देख रहे हो ये केवल कलर के लिए है दोस्तों, ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं होती, ज़री सी भी स्पाइसी नहीं होती। मैं केवल कलर के लिए डालती हूँ क्योंकि मुझे खाने मतलब स्वाद तो होना ही चाहिए, देखने में भी ज़्यादा मतलब देखने से ही स्वाद पता लगे कि हाँ क्या खूबसूरत लग रही है हमारे जो भी लंच है, डिनर है, जो भी हमारा है वो हमारा खाना कितना स्वादिष्ट लग रहा है देखने से ही हमको थोड़ा सा इसलिए थोड़ा अच्छा और थोड़ा कलरफुल बनाना पड़ता है, स्पेशली बच्चों के लिए तो ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। सो इसकी वजह से मैंने क्या डाला है, मैं सूखी धनिया वनिया नहीं डालती इसमें, ठीक है। मैंने केवल इसमें हल्दी और कलर वाली मिर्ची डाली है। साइड में अभी भी चाय चढ़ी हुई है, जैसे आप लोग को पता है जब चाय अच्छे से खौल जाएगी तभी मैं इसमें दूध डालूँगी। और मेरी ये वाली बात पूरी नहीं हो पा रही है, अब तो मैं ये बात कर ही लूँ। तो सिर्फ दो मसाले डाले हैं, ठीक है। लो अब फिर आ गई अदरक आ गई। तो जब ये भी बता देती हूँ मैं आपको, जब चाय मेरी खौलती है ना तब मैं अदरक डालती हूँ ताकि उसमें तब अदरक का टेस्ट आए, ठीक है। तो अभी बताती हूँ मैं, मैंने हल्दी और मिर्च डाली है और जो नमक, नमक आप कभी भी भिंडी की सब्ज़ी में पहले मत डालना अगर ड्राई सब्ज़ी lunch box के लिए तैयार कर रहे हो तो, ठीक है। जैसे हम लोग को राइस के साथ खानी होती ना तो हम लोग सूखी भिंडी बनाते हैं। सो इसमें नमक अभी मत डालना, अगर आपने नमक अभी डाल दी तो आप जैसी सब्ज़ी सोच रहे हो वैसी नहीं बन पाएगी। और यहाँ पर मैं चाय को ना थोड़ा ज़्यादा खौलाती हूँ क्योंकि मेरे पास समय था अभी, मैंने ज़्यादा खौलाया। और अभी आप देखना चाय का कलर कितना अच्छा आएगा। जब काली चाय आप बहुत खौला लेते हो ना उसके बाद ही दूध डालो तो चाय में बहुत अच्छी रंगत आती है और स्वाद तो आ ही जाता है, ठीक है। जैसे मुझे चाय बहुत स्वादिष्ट लगती है। अच्छा जो लोग नहीं पीते ना तो उनको लगता है कि चाय यार लोग कैसे पी लेते हैं, लेकिन मुझे समझ में ये नहीं आता कि लोग चाय क्यों नहीं पीते हैं, ठीक है। जैसे बहुत से लोग नहीं पीते, उनको आदत नहीं होती है। यहाँ मैंने कहा चलो आप लोग को बाहर का मौसम दिखाया जाए। सुबह छः साढ़े छः बजे का टाइम हो रहा था और देखिए कितना साफ़ है बादल, मौसम बहुत प्यारा हो रहा है। नंदिता मुझे यही बता रही थी मम्मी पानी की मतलब बारिश की बूंदें हो रही हैं, तो वो कह रही थी मम्मी बारिश की बूंदें हो रही मैं भीग रही हूँ। तो मैंने कहा यहाँ पे क्यों खड़ी हो फिर अगर भीग रहे हो तो। लेकिन मौसम बहुत प्यारा हो रखा है, बहुत ही प्यारा, क्या ही बताऊँ मैं आपको।
इतना खूबसूरत हो रखा है। अच्छा सुबह के वैसे भी मौसम अच्छा ही होता है हर जगह हर जगह का। कहीं भी आप रहते हो, सुबह छः, साढ़े छः, साढ़े पाँच बजे का मौसम बहुत अच्छा लगता है और ख़ास तौर पे गर्मी में जब ऐसा होता है ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। और मुझे गर्मी, मुझे ना मौसम में गर्मी का सीज़न बहुत अच्छा लगता है। पता नहीं क्यों बहुत से लोगों को सर्दी पसंद है, लेकिन मुझे गर्मी का सीज़न बहुत अच्छा लगता है क्योंकि गर्मी की शाम बहुत अच्छी होती है और गर्मी की सुबह बहुत अच्छी होती है। अर्ली मॉर्निंग और देर तक की शाम बहुत अच्छी होती है, तो मुझे गर्मी अच्छी लगती है, गर्मी का सीज़न। अभी मैंने देखो इसमें नमक डाला है, ठीक है। जब भिंडी बिल्कुल 75% बन चुकी थी तब मैंने इसमें नमक डाला, अब बिल्कुल परफेक्ट बन गई है। और जो मेरी तीसरी बात मुझे आपको बतानी थी, ड्राई सब्ज़ी बनाओ तो हमेशा ध्यान रखना कि सब्ज़ी को कभी भी ढक कर मत बनाना, ठीक है। अगर आपने भिंडी को ढक दिया ना तो फिर आप, मैं बता रही हूँ आपको, आपकी सब्ज़ी ड्राई बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो इसकी वजह से आ, मैंने सब्ज़ी में नमक बाद में डाला, ड्राई करके मतलब मैं बनाना था तो नमक बाद में डाला और ढक कर बिल्कुल नहीं बनाया है और सब्ज़ी को एक दिन पहले ही काट के रखा था। और यहाँ पर ये मैंने अमिया की छोटी छोटी सी पीसेस कर रखे हैं क्योंकि आज मुझे गलका बनाना है, ठीक है। तो आप में से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे गलका क्या होता है क्योंकि बहुत से लोग लौंजी बोलते हैं, आ, लेकिन हम यूपी साइड से हैं, हम यूपी से हैं तो हम गलका बोलते हैं, ठीक है। बाकी इसकी रेसिपी आपको मैं नेक्स्ट ब्लॉग आएगा उसमें शेयर करूँगी, ठीक है। तो यहाँ मेरी चाय की रंगत देखो कितनी अच्छी हो गई। और आ जाइए आप लोग भी, अगर आप लोग को चाय पीनी है हमारे साथ आ जाइए फटाफट, सुबह की चाय पीते हैं साथ में। अच्छा ये जो vlog है सैटरडे का है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप सब्ज़ी देख रहे हो ना, ये सब्ज़ी मैंने लोहे की कढ़ाई में बनाई है, तो थोड़ा बहुत लोहे की कढ़ाई का भी कलर ना सब्ज़ी में आ ही जाता है, ठीक है। तो आजकल मैं कुकिंग इसी में कर रही हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है इसमें कुकिंग करने में। तो वैसे मैं हर मतलब कढ़ाइयाँ चेंज करती रहती हूँ अपनी, कभी एल्युमिनियम, कभी स्टील, तो कभी लोहे की, कभी नॉन स्टिक, ये सब मैं चेंज करती रहती हूँ। एक ही तरह के बर्तन में खाना बनाने मैं खुद बोर हो जाती हूँ, तो इसकी वजह से मैं कढ़ाइयाँ चेंज करती रहती हूँ। और जो आपको थोड़ा सा कलर दिख रहा है वो कढ़ाई का कलर है, ठीक है। बाकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी थी। इस तरह से lunch box के लिए आप डालोगे ना, बच्चे भी बहुत चाव से खाएंगे और बहुत स्वादिष्ट बनती है। अच्छा, अभी मैं ये बात बता रही थी आपको, ये जो vlog है ना सैटरडे का vlog है। संडे मैंने कोई vlog नहीं पोस्ट किया क्योंकि संडे को मैंने थोड़ी छुट्टी ले ली थी। एक मिनी vlog मैंने पोस्ट किया था मॉर्निंग में ही, लेकिन शाम के टाइम जैसे मैं पोस्ट करती हूँ वो मैंने नहीं किया। और इसी वजह से ये जो vlog है मैं मंडे को ही मतलब पोस्ट सुबह ही कर दूँगी। तो संडे मैंने छुट्टी ले ली थी क्योंकि भाई देखो हर एक जॉब में छुट्टी तो होती है, ठीक है। तो इसकी वजह से मैंने कहा चलो संडे वाले दिन थोड़ा रेस्ट कर लिया जाए। और मैं काफ़ी बिज़ी भी थी इसकी वजह से। देखो मैंने यहाँ अभी तक दूध वाली आंटी नहीं आई है, दूध लेना है, बर्तन रखा हुआ है, तो चलो अभी हम अपनी चाय छान लेते हैं। अच्छा, मैंने जो अभी आपको इससे पहले vlog स्टार्ट हुआ तो आपने देखा था मैंने चाय बनाई पर आपके साथ मैं शेयर नहीं कर पाई, तो फिर मैंने सोचा कि चलो अभी शेयर कर देते हैं। और ये मेरी चाय रेडी हो गई है।
आ जाइए आप लोग भी हमारे साथ चाय एंजॉय करने के लिए। तो यहाँ मैंने दो कप निकाली है, पति देव जी के संग बैठ के आराम से चाय पीती हूँ। उसके बाद आके मैं बनाऊँगी पराठे बच्चों के लिए। तो चलिए, जो ये सुबह का टाइम होता है ना, हस्बैंड के साथ चाय पीना और थोड़ी सी गपशप करना, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इस ये जो टाइम में हम बहुत सी बातें कर लेते हैं, हंसी मजाक भी कर लेते हैं और बहुत सी बातें हो जाती हैं। सो चाय पीने के बाद आटा लगा लिया मैंने फटाफट से। चलिए पराठे बनाते हैं। और मैंने अभी तक आप लोग से बोला ही नहीं कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। और आज का vlog आपको ज़रा सा भी पसंद आया है, बिल्कुल थोड़ा सा ही पसंद आया है तो लाइक ज़रूर छापना और कमेंट तो आपको लाजमी करना है, ठीक है। मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।